दोस्तों नमस्कार, हम मौजूद हैं मज़ेपी रोहलखन इन्वस्टी बरेली में, अब ये भी राष्टी संग के सरसंग चालक मोहन भागवाद जी का व्याख्यान खत्व हुआ है, उन्होंने हिंदू सब्द की व्यापक व्याख्या किये है और अपने व्याख्यान में अब शायली कुछ अलग भले ही हो सकती है, लेकिन इस भुभाग पर रहने वाले कहीं न कहीं लोग सब हिंदू ही हैं, भले ही वह भारत माता भारत को ना कहें, भारतिय कहें, लेकिन मूल सब एक ही है, क्या बोले हैं, भागवाद जी बरेली इन्वस्टी में, आए सुनते ह उनका पूर ब्याख्यान हो, जुड़े रही हमसे, देखते रही हमारी खास रेपोर्ट कि हम नहीं ये विचार जब शुरू किया भविश्यकालीन भारत, वो समय बहुत पुराना नहीं है, स्वतंत्रता का अंदोलन, स्वतंत्रता के प्रयास, 1857 में शुरू हुए, ऐसा हम बानते हैं, उसके पहले भी चले, फुटकर, परन्तु पुरे भारत में सोचा स्वतंत्र होंगे, ऐसा पहला प्रसंग, 1857 का है, और तबसे अनुभाव, अनेक लेते, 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 हम 1947 में स्वतंत्र हुए, तब के हमारे जो दुरून थे, भारत के इतिहास को भी बहुत अच्छी तरह जानने, पहचानने वाले, समझने वाले, भारत के वर्तमान के लिए पूर्ण प्रयासरत, उसको भी बहुत अच्छा समझने वाले, और भारत वर्षे के भविश्य के लिए का तॉटनाव सब्सक्षर के भीummMan. सब्सक्रार के मामले में विखर सुरूला, कम्मिनिस्टो का भी ऑफ प्रजनी पामदत्ती जी की किताव है hackIEm प्रकाशित हुई उसमों उन्होंने देश के बारे में कहा है कि दुनिया मानती है कि अंग्रेजों के आने से यहां पर विद्णानिक मनुवर्ति उगरे सारी बातों कर विकास हुआ प्रजात अंत्रा आया यह गलत बात है हमारा लंबा इतिहास है वेदकाल से उसको देखते है तो इध्यान में आता है कि बिना अंग्रेश को भी बिना अंग्रेश के भी हम भारत वर्षों को आधुनित जगत में आधुनिकता में डहला हुआ ऐसा खड़ा कर सकते हैं कि 1972 में इस पुस्तक्ता रिप्रिंट किया गया बिना बदले उसको जैसे कर वैसा छपा गया है कि अच्चुत में नंद्य में बाद में कहा भी था कि भारत को एक राट्रा हम नहीं मानते हमारी भूलोगी कम से कम आधी शंकराचारे के समझ से तो भारत एक राट्रा है तो इस करपना में एक वाक्य ही थि थकी लेकिन आज वाद उसको बनाते राक्तर वादी ऐसा कहते तो राक्तर वादी भी थे हूँ गांदी जी भारत की जिस उदारता का प्रतीन जित्व कह रहे थे आज उसको गांदी वात कहते वात का विशे नहीं है वास्तों में लेकिन वो भी दुर्ष्टी थी इन सब लोगों ने विचार किया एक विचार किया अब कुछ बाते कही उदार नार्थ रेविनाठ ठाकुर जी की प्रसिद्ध कविता है चित्क जो तो भयोशुन्या यह ने उस व्याख्यान मालाव मैंने कहा था उसकी पुस्तक छपी आपको भी मिलेगी उसमें वो है मैं पढ़के बताता हूं बश्यका भारत उनकी कलपना ह यह वह लुड़ का यह लूड़ नार्थ फूर्ब उसकी आपका प्रसक्राइब रड़ प्रसक्राइब पूर्ण बश्यक्त उसक्राइब कर तो लूड़ पूर्चर्ण प्रस्ट्व थे उसक्षण where the clear stream of reason has not lost its way into the dreary desert sand of dead habit where the mind is led forward by the ये भगवान into ever widening thought and action into that heaven of freedom my father let my country awake तो रूप प्रद्न्या से विचार करने वाला सतत उत्कुष्टकाता के लिए प्रयासरत एकात्म भारत जो निर्भय है और स्वाभिमानी है ऐसी कलपना उन्हों ने की थी ऐसी गांडी जी ने जिस भारत की कलपना की थी वो भारत कैसा होना चाहिए साथ पापों से रहित होना चाहिए वो पाप उनको समाज में दिख रहे थे दुनिया में दिख रहे थे उससे मुक्तभारत की उन्हों ने कलपना की वो साथ पाप कौन से है wealth without work pleasure without conscience knowledge without character commerce without morality science without humanity religion without sacrifice politics without principle इससे मुक्तभारत की उन्होंने कलपना की थी अपने देश का समिधान है उसमें उसी भविष्य के भारत की कलपना की गई है समिधान के जो शाश्वत चार प्रकरण है समिधान की प्रस्तावना पढ़िए नागरीक अधिकार पढ़िए नागरीक कर्तव्य पढ़िए मारगे दर्शक तत्वों का प्रकरण पढ़िए कि भविश्य के भारत का रूप है कि कि सम्विधान की मूलप्रती के पन्ने पन्ने पर जो चित्र है उन चित्रों मेंसे उस प्रेरणा का शरोत आया है प्रारम Авबिंदु क्या है और हमारा गंतव क्या है दोनों को बताने वला अपना सम्विधान है कि उस सम्मिधान को जब लोगों को अरपन किया गया तो अरपन करने के पहले और बाद में डॉक्टर बाबा साभ वंबिड करके सौसद में किये हुए दो भाषण है उन भाशनों में भविश्व के उस भारत की कल्पना है यह सारी कल्पना है जो है वो उस समय के भारत के सहमती का प्रतिक है उस सहमती को सामने रखकर अनेक रास्तों से अनेक लोगों ने भारत के उत्थान के लिए भारत की स्वतंत्रता के लिए भारत के समाज के लिए प्रबोधन किये करना चाहिए हमको और अलग से सोचने की जरुरत क्या है दिशा वहीं दिशा रहे हैं हो सकता है समय तब तक बदल जाता है तो समय के हिसाब से कुछ उपर ही फिरफार करने होंगे वो जिनको करने है जो विवस्था रहेगी वो सोचे बाकी भारत का जनजन और भारत के सभी समाज में काम करने वाले लोग जो तंतर की हिस्सा नहीं है उनको तो उनी बातों को सामने रखकर चलना चाहिए वैसे ही संग चलता है संग की भविष्च के भारत की यह जो कल्पना है कि वह कल्पना इससे रत्ती भर भी अलग नहीं है इन सब लोगों के शब्द अलग अलग है उसका भाव समान है संग के भी अलग अलग सब्द है लेकिन उसका भाव वही है है उसी को लेकर संगे चलता है है लेकिन सवाल वह नहीं है अगर कि अगर यह सहमति थी कि और अगर इसको सम्मिधान तक में और इस प्रकार लाया गया है तो यह अब तक साकार क्यों नहीं हुआ कि 70 साल कोई थोड़े नहीं होते हैं कि हमारे साथ एक देश स्वतंत्र हो गया उसका नाम इस्रायल है द्वित्य महायुद्ध के पश्चात की विभी शकाम है बाहर निकल कर उसके और फिर से चलना प्राडम्ब किया ऐसे और दो देशे जर्मनी और जापान जर्मनी और जापान के और तत्कालिन शासों को इससे कुछ गल्तिया हुई उसका खामियाजा सबको भुगत ना बड़ा दुनिया ने भुकता उन देशों में दो भुकता ही भुकता उसमें से बाहर निकलके और नए रास्ते पर चल पड़े हमारे साथ ही लगभग सब लोग चले हैं हमसे कितना आगे निकल गए मुठी बर जनसंख्या और बिल्लस बर भूमी ऐसा इस्तरायल रिगिस्तान कोई साधन नहीं घर बार छोड़कर अपना देश बसाने के लिए दुनिया बर की यहोजी वहां पर इकठा हुए और जिस द से लड़ाई प्रारंब हो गई चारों के सब देशों ने मिलकर आठ देशों ने मिलकर उन पांच लड़ाईया करनी पड़ी लेकिन हर लड़ाई को जितकर उन्होंने अपने भूमी का पूर्ण विस्तार कर लिया अपने परिश्रम से रिगिस्तान को नंदन्वन बना दिया अपने देश को अणवस्त्र संपन्न सामर्थे संपन्न देश बनाया और आज इस्राइल दुनिया के प्रगत्राट्रों मे एक है रेगिस्तान का देश फल फूल अन्न धान्ने एक्सपोर्ट करता है और दुनिया में धाक ऐसी है कि जू आजमी को हाथ लगाया तो उसके फल भूगतने बढ़ेंगे बड़े बड़े ओद्यूगिक शहर बेचिराग हो गया अनवस्त्रों से और जापान ने अपना जीवन प्रारंब किया एक समय में बीच में आयों दुनिया के बाजारों का राजा बन बैठा था आज वो अमेरिका के प्रभाव से मुक्त होकर अपना स्वतंत्र जीवन जी रहा है दुनिया के करते धरते जो देश है उनमें वह एक है यूरोप के देशों में सबसे प्रमुक्त जर्मेनी फिर से बन विया है हालत खराब थी आज यहां पहुँझ गए और हम करोणों जनसंख्या गुणवान लोगों की जनसंख्या वाला हमारा देश सतंत्रता का उत्सा है रड़ाई हमने जीत ली खंडिक क्यों नो सतंत्रता मिली एक बड़े भूबात को देश का खजाना उसमें 16,000 करोण रुपया बाकी है इंग्लेंड से हमको 30,000 करोण वजूलना है सारी जनता एकमत है उत्साह का वातावरण है हम क्यों पीछे रहेगे डाक्टर हिड़गवार जो संग के निर्माता थे उन्होंने विचार नया नहीं दिया है सनातन काल से अपने भूमी में अपने राष्टर का जो प्रवाद चलता है जिसको अलग-अलग सब्दों में इन सब लोगों ने अनुभव किया है माना है बताया भी है वो स्वयम सार्वेजनिक जीवन में कितने सक्रिये थे पहुत सक्रिये थे उनको तो जीवन में दूसरा उद्देश नहीं था बच्पन में ही अनाथ हो गए थे बच्पन से ही देशभक्ति की बड़ी उत्कट भावना उनमें थी प्राइमरी स्कूल की अवस्था में जब बच्चों के मन में ये विचार रहते नहीं समझ में नहीं आते उस समय वो स्वतनरता के लिए प्रयाश करते थे उनके खुर्ती में से उच्छा प्रकट होती थी विक्टोरिया राणी के राज्जा रोहन समारंब की जुबिली अपने देश में मनी सरकार ब्रिटिश थी इसलिए स्कूलों में कारेक्रम हुए मिठाई बाटी गई ये प् जार रोहन का उत्सव हमारे लिए मातम का दिन है उस समय जो मिठाई बाटी जाती हो हमारे लिए जहर है कैसे कहों में ये तीसरी क्लास का लड़का कहे रहा है कि ऐसा बचपन से मनोपिंडों उनका बना था तो उनके जीवन में अपनी पढ़ाई पूरी करना पढ़ाई पूरी करने के बाद पैसा वैसा नहीं कमाना परिवार नहीं बनाना देश के हित में जीवन अर्पित कर देना इस जनम में देश का सुख देखेंगे बाद में जनम मिला तो मनुष्य का फिर अपने सुख की च जन्म अविवाहीत रहकर मैं देश की सेवामी जीवण लगा दूनगा होँद्ण लगा दिया किरांधिकार्यकों में वो थे ःवा हुदेана कि में कांग्रेस की नेता थे समाज सुधार के लतीन में चड़ बढ़े कर हिस्स़ा लेते थे वृत्त पत्र चलाया, संपादक रहे, विवस्था पक रहे, स्वधेशी वस्तु भंडार चलाया, गणेश उत्सों में, दुर्गो उत्सों में भाशन किये, समाज प्रभोधन किया, अंदोलनों में रहे, जेल काटी, इस सारे अनुभाओं में उनको जो बात ध्यान में आई समाज के इतिहास का उन्होंने अध्येन किया, बच्पन से ही अध्येन सिल सभव था, चिंतन किया, उसमें से जो बात ध्यान में आई, और इन सारे अंदोलनों में जो मुर्धन्य नेता थे, लोक्माने तिलक थे, सुभाश बाबु थे, सावर कर जी थे, गांडी जी थे, उनकी चर्चाय हुई, उसमें से उनके ध्यान में आया, कि समस्या ये नहीं है, स्वतंत्र होना, स्वतंत्र तो हम बार बार होते रहे, लेकिन बार बार इसलिए होते रहे कि बार बार गुलाम होते रहे, बार बार गुलाम क्यों होते रहे? एक बार सिकंदर के आक्रमन के बाद चानक्य ने सारी और भारतिय प्रजा को उद्देश करके ये कहा कि नत्वेव आरियस्य दास्य भावाः इस आरियस देश के लोग गुलाम नहीं हो सकते ये मंत्र हम बार बार क्यों भूले सोने की चुडिया कहना ने माला जिसके सामर्थित्की की धाक सारी दुनिया में है ऐसा विशाल गुणवान लोगों की जनसंख्या उच्चत अत्वद्ञान एक से एक पराकरमी राजा वैभाव संपन देश भूष मुठी भर लोग हजारों मिल दूर से आते हैं देखते देखते राऊंड डालते राजा बन बैठते वो जाते हैं तो दूसरे आते हैं यह क्यों सिल्सिला चला है कुछ हमारी अपनी कमिया है जो घुज गई है उनको ठीक किये बिना उस समय के हमारे सारे लोग सोचते थे कि हमने जो हाथ में काम लिया है वो तो यह सवी हो जाएगा लेकिन वो फिर करना न पड़े इसकी कोई गैरंटी नहीं काम तो वो है है किसी को करना चाहिए हम लोगों को फुर्षत नहीं तो डॉक्ट्रवार ने सोचा कि अगर फुर्षत नहीं है तो इतने सारे बड़े- सब लोग कारिया है एसा हुआ सब लोग कह रहे है मैं उसको करता हूँ इसलिए साथ आठ साल उन्होंने इसका चिंतन किया इसको लेकर प्रयोग किये यह सारा समाज यह जुड कैसे जाए इतनी अलग-अलग भाषा है इतनी अलग-अलग जातिया उपजातिया उसमें आपसमें भेत जगड़े प्रांतवाद पंध संप्रदायों के जगड़ेए एकता सूत्र कौन सा है हृत समिधान में हम भारत के लोग हम बाबन कोण सी है जो हमको जोडती है भाशा तो सबकी एक नहीं है प्राम्ध्य कि सबका एक नहीं है पंध संप्रदाय तो हजारों बहार से भी आए है इन सब को जोड़ने वाले बात क्या है तब उनके ज्यान में आया कि ये तो पहले भी था पहली भी था अथर्ववेद की रुचा है ना जनम विब्रति भहुधा विवाचसं नाना धर्वानं प्रत्वीम यतोज़वा सहस्त्र धारा दर्वेनस्ते में धुरुआ धुरुवे पंथशम्त्रदाय लेकिन पंथसंप्रदाय तो भी उस समय से ही अनेक थे वेदों में ही इंद्रिका शुकत्ऻ है वरुन्रव का सुपता नधी का सुकते है भूमी का है शक्ति का है शुर है सब है 확인 देवी देवताव पासना पंठ थे अनेक भाशा ही थी लेकिन जैसे हैं पुर्च्वी माते कोई गाहे अपने सभी धाराओं से सब को दूद देती है वैसे तुम हमको शश्य सबको प्रदान कहो यह उस समय की प्रार्थना है जब आज की की दुनिया कहती है कि इतिहास प्रारम्व नहीं गवाथ है लेकिन हमने सदा यह कहा कि भाई एक है कि अजम कहते हैं विविधता में एकता यूनिटी इन डाइवर्सिटी लेकिन हमारी परंपरा सिखाती है कि सब अलग-अलग है उसमें तुम एकता जोडने का प्रयास तुमको नहीं करना है सब दिखता अलग-अलग है यह विविधता एक की ही विविधता का है विविधता है कि इस आर दी डाइवर्सिटीज ऑफ वन सिंगल यूनिटी कि सारा अस्टित्व एक है यूनिटी ओफ एक्जिस्टन्स और सर्व सुख का वो निधान है सुख बाहर नहीं सुख अपने अंदर है यह कभी फीकाला पढ़ने वाले सुख के तो वादिकारी हो जाओ तो उसी भूमी के टुकड़े का नाम बदलने में देर नी लगती वो पाकिस्तान हो जाता है वो भाव है हिंदु भाव को जब जब भूले आई विपद महान भाई तूटे धर्ती खोई मिटे धर्म समस्थान कल कुछ बात हो रहे थी उसमें हमको बताया गया कि एक सज्जन हमारे यहां के पाकिस्तान गये उनके पुराने गाउं में वहां गये तो लोगों ने बड़ा स्वागत किया बिठाया उनको वहां के पद्धति के अनुसार और घी का बरतन दिया स्वागत किया लोग रोए उनके सामने भाव तो भावना तो है अभी भी तो यह क्यों हुआ यह इसलिए हुआ कि आप और हम आत्मी अताता जो आधार है वह भाव भूल गये हैं इसलिए हिंदु राट रहे हैं अर्वाए हम राम कुरुष्ण कर नहीं मानते हम उनकी पुजा नहीं करते हैं कोई बात नहीं है क्शिए कट नहीं हंदु पूज़ा है जाकर आतूं को जाके पूछोह करेंदे में हमए श्यूजी जीजी ब्हक्तों को जाकर पूछ वह कह drinking को कोई अपनी भाशा बताएगा कोई जाती बताएगा अलग अलग बताएगे यह हम सब लोग क्या है यह होने के बावजूद अगर हम एक देश है तो किस आधार पर है संविधान कहता है इमोशन इंटीग्रेशन लाने का प्रयाश करो वह इमोशन कौन सा है वह इमोशन है यह देश हमारा है हम इस देश के प्राक्रमी पूर्वजों के वह उसे जाए और हम सब को इन विविधताओं के बावजूद यहां मिलकर रहना है इसी का नाम हिंदु तो है हिंदु में कोई पूजा बता ही नहीं है हिंदु — कोई वीधि करना पड़ता हूं हिंदुussen के पूर्वजं इंदु है और हिंदु है पूजा बदली ही तो पैचान है वे राट्रयता है संस्कृत्ह है हम अपने पंथ से हम अपने नामों से हम अपनी भाषा से हम अपनी जाती उपजाती से हम अपने प्रांतों से एकदम अलग-अलग होंगे भी तो भी हम अपनी पहिचान से एक है हम अपने संस्कृती से एक है हम अपनी आकांग्षा में एक है हम अपने भूतकाल में भी एक है वो क्या है लोग कहते भारत है बिल्कुल ठीक बात है दो रहा है नहीं लेकिन भारत एक भुगोल का भी नाम है वो भुगोल बदलते रहता है और भारत है ऐसा कहने के बाद भी लोग पूछते लेकिन कौन हो तो ऐसा कोई नाम जो भारत है इस पहचान को बाधान लाए और भारत है यह एक दम सपश्ट करें कंटेंट को दूसरा शब्द नहीं है कि जब हम संग्ध के लोग कहते हैं कि हम सब लोग हिंदू है इंदू का देश है और यहां एक्स्टOOD करोड लोग हिंदू है इसका मतलब हम किसी के मद को बदलने की बात नहीं भाषा जाती किसी को बदलने कि कुछ बदलना ही नहीं पड़ता है ना भाई आप भारत माता की संतान हो आप यहीं के पुर्वजों के वहों शुजो और आप भी उसी संस्कृति में चल रहे हों कमदिक प्रभाव उसका सब पर है अपने पन्सज हम्रदाय को पक्के रहो वहां पे हमारी सद्वावन आपके साथ है अपनी भाषा बोलो उसका गवरों मन में रखो हमारी सद्वावन आपके साथ है अपने अपने जाती के उन्नती के लिए प्रयास करो जाती भेद मत करो हमारी सद्वावन आपके साथ है अप अपने अपने प्रांत का नाम रोशन करो हमारी सद्वावन आपके साथ है लेकिन फिर भी हम भारत के क्यों है इसलिए कि हम इस बात को मानते है जिसका कंटेंट के वले एक ही शब्द से आज निर्देशित होता है हिंदू बात में बदल जाएगा तो देखेंगे लिए आज तो ही सब्द है जहां ये बात हुई कि हमको हिंदू नहीं चाहिए अत्वा हिंदू नहीं रहे अत्वा हिंदू भावन लोग हो गई भारत से अलद आज भारतका वही हिस्सा है दूसरा नहीं dai भौतिक स्थिती में भी जहां गडबड़ है वहां आप देखेंगे तो हिंदू भावना अशक्त हो गई है संपूर्ण राष्ट्र का प्राण जिसे एक सब्द में समाया है वह हिंदू है इस देश के परमवेव को कब प्राप्त होंगे हम जब यह सारा समाज इस प्रकार अनुप्राणी जोकर सब के लिए प्रयास करेगा बस संगह के इतना ही काम है मनुष्य निर्मान और कुछ नहीं संगह को जानते समय यह भूल होती है कि संगह को नहीं देखते लोग संगह के स्वयंशयोग जो कर रहे हैं उसको देखते हैं लेकर तो सौंसकार तक सब बातों में है वो सर्थ अलग स्वतंद्र स्वायत काम है उन पर कोई रिमोट कंट्रोल वगरे राष्ट्रिय स्वयंशयोग संगह का नहीं है सग्ग का एक काम है मनुष्य का निर्माण । राष्ट्रहित में है वहाना हमारे स्वयंशयोग है आपस में बात चलती है सवयोग भी चलता है लेकिन वो संगह नहीं संगही है मनुष्य निर्वाण का लोग कहती हिंका कुछ अजंडा हमारे क्या अजंडा हुआ भारत चलता है सम्विधान की व्योस्ता से चलता है और हम इस सम्विधान के लावा दूसरा कोई शक्ति केंद्र हो ऐसी इच्छा करते नहीं ऐसा हुआ तो हम विरोत करेंगे क्योंकि उस समय की सहमति है मैं तो उस समय जन्मा भी नहीं था मैं 1950 का जन्मा हूं लेकिन मुझे संगह में यह कहा गया कि इसका संभाल करो यह हमारी सहमति है यह चले गया बहुत सोच विचार कर डक्टर अंबेड कर जैसे मैं बनाया है उस पत को छोड़ना नहीं है हमारे स्वेंशों कुछ करते हैं और लोग कैते हैं देखो इनका आजेंडा अब इनको समाप्त करना अरे क्यों भाई हम तो यह समाप्ति वगरे पर विश्वास ही नहीं करते हम तो हिंदू है ना हिंदू तो वसुध ही वकुट लेकिन उनका विरोध और हमारा करना या हमारा विरोध और उनका करना इसमें एक विश्वास है हम उसको ऐसा देखते हैं कि हम और आप सभी एक देश के नागरिक है हमारा मत अलग है आपका मत अलग है हम उसका प्रचार करेंगे एक दूसरे के मतों का खंडन करेंगे समाज निर्णे करेगा वैसे हम सब चलेंगे, निर्णे करने वाले तंत्र समिधाने बना रखे, उनके जो निर्णे हैं वो माने जाएंगे, क्योंकि हमारे मन में अविश्वास नहीं है, हमारे मन में विश्वास है कि ये सब विकार जनित जो आपसी फूट वगरे चलती है, उसके रास्ते से गुजर कर भी हम सब लोग एक रहेंगे इतना हमारा एकता का सुत्र मजबूत है रविना ठाकुर ने यही कहा था सुधिशी समाज नाम का उनका निबंद है तीन प्रॉपनों यह निश्कर शुरूत में कहा है कि अंग्रेज लोग क्या समझते हैं इंदूर मुसल् धून लेंगे और वह तरीका अवश्य हिंदू तरीका होगा यह उनके शब्द है रवन्ना ठाकुर के संग के जन्म के बहुत पहले यह हमको जोडने वाला जो शब्द है वो इतना मजबूत है कि वो सबको आत्मसात करेगा सबको जोड़ लेगा बिना किसी की विशेष्टा का हनन किये सभी विविधताओं का स्विकार संमान करते हुए सबको एकता के सुत्र में पिरोएगा लेकिन उसके लिए आचरन का एक अनुशासन चाहिए मन का एक अनुशासन बुद्धी का एक अनुशासन जिकाई है वो शरीर मन बुद्धी का अनुशासन उसका अभ्यास संध की शाखाओं में स्वेंचव करते हैं करना सिकते कोई भी आपन्थ को भी हो हम पांदि को लिकर देखेंगे इंदेत जो आते हैं अनको हम सिकर क ₤ और आते है उसमें भारत की सभी पूजाहों के प्रतिमिध़ और भारत के बाहर से पूजाय अपने यहां आई है उनके भी लोग है यह अभी ऐसा विस्ट मुझे बताया है अपने कार्व करतों अगरा में हमारे पुराने स्वाइट तुन्ती वर्शेखित है अजमेर इसंग में इसा कुछ नाम है मुसल्मान है चुछ तुन को रुचित है। कि हम में कितनी जाती है और कितने हम सब एक है भारत माता की पुत्र है तो ठीक है क्योंकि आप जो कहिरे हैं वी Gelty' know when set को शब्दों से कोई जग्रा में है क्योंकिम अपना दिमाग्र पश्कार है इसलिए मानते हैं क्योंकि हम जब यह मानते हैं तब हमारे चली। कोई भी संप्रदाय हो वो हमारा अपना है यह भावना हम कर सकते हैं और हम करते हैं कोई भी भाशा हो वो अपना है यह भावना हम कर सकते हैं करते हैं कोई भी प्रांत हो वो अपना है ऐसा मान कर हम चलते हैं कि इसलिए चलते हैं कि हमको पता है कि सारा भारत वर्षक जिस अप बावना उस वह हमारी पहिचान शम्द आपकुछ भी उप्योग करो हमको कोई इतराज भी कि ऐसे अपना संदर का काम चलता है रोज शाखा में स्वेंचों काती यही सिखते हैं भारत का गवरों बढ़ाने वाले गीत भारत के महापुर्शों की कहानिया यही सब सुनते हैं बिना जाखपात पंतप्राम्त अमीरी गरीवी विचार किये जो स्वेंचों काता है उसके साथ भारत की मिट्ति में लोट-पोठो के शारीर कारकूं करते हैं खेल खेलते हैं उसके घर में जाते हैं खाने पिने का संदलेता ऐसा चलता है कि गनिष्टता इतनी हो जाती है कि यह दुनियादारी में जो भेट पैदा हो गये वह आखों से उनके परदे गिर जाते हैं और शुद्ध अपनत्व का नाता रहता है एक अपनत्व के सूत्र में संपूर्ण भारत्वर्श को भानने का संग का इरा संगंतों होने के बाद संगों को दूसरा काम करना नहीं है क्योंकि जो काम करने होंगे वो करने के लिए उस समय का समाज क्योंकि उसमें यह एकात्मता है समर्थ हो जाएगा किसका दर्द कहा है यह समझने में इस प्रेम के कारण ही वह हिंदु समाज उस समय का समर्थ हो जाएगा किसी का दुख दर्द नहीं रहने देगा किसी को अभाव में नहीं सब लोग है इनके लिए मेरा जीवन इनको मुझे वापस देना है कि यह एकमात्र देले के संग चलता है और संग को कुछ नहीं चाहिए हम तो गीत सिखाते तेरा वह अमर रहे मां हमदी न चार रहे न रहे देया साधना अमर रहे संग इसे लिए संग की इतिहास में कितने प्रसंग आये संग समाप्त करने का करने बाद कर लोगों प्रयास किए संग समाप्त नहीं हुआ उसको समाप्त करने वाले समाप्त हुगे तो कि यह प्रेम लेकर चलने वाला सत्य लेकर चलने वाला काम है उस प्रेम के सत्य की शक्ति हमारा बचाओ करती है जैसे प्रलागता हिरन ने कश़पू से नर्सियों भवान ने किया चलेगा बढ़ेगा सबको अपने आगोश में लेकर भारत वर्षक को उन्नत बनाने के अभियान पुगती देगा ऐसा हमारा संग का काम है वो अपना संग है हमारा संग नहीं है लेकिन चला है कितना अपर प्रचार चला है तब से अपर प्रचार करने वाले जो जो आरोप हम पर लगाते हैं सब आरोप उन पर लगू होते हैं हम पर नहीं होते हैं कौन-कौन है अब देख लीजिए उनको अध्यन कर लीजिए उनकी इतियास का और वरतमान का तो उनका भविश्य भी आपके द्यान में आएगा लेकिन उनकी चाले कि एक वहम पैदा करना वहम में फिर आदमी विचार नहीं करता है इस वहम का डर दिखा कर अपने पीछे भीड़ जमा करना हो हम भीड़ जमा करने पर विश्वास नहीं करते हमको किसी को हरान में हमारा कोई दुश्मन नहीं है यह सब लोग ऐसा जो कर रहे वो भी वो भी हमारे अपने है कल हमको उनको भी जोड़ना है पूरा समाज है ने पूरा समाज उसमें से कोई नीच चलते हैं कभी को है और कभी की समझ में आने के गारण भी होता है कि मुझे प्रश्ण पूछा कि कि कितनी संतान हो है कि छपा है कि मैंने दो बच्चों का का मैंने ऐसे का ही नहीं मैंने हमारे संग का जो प्रस्ता होगा जनसंख्या का उसका बता है मैंने का जनसंख्या एक समस्या भी है जनस आपका मन बनाना चाहिए उसके लिए और बाद में वो लागू करनी चाहिए सब पर तो वो ग्नीती अगर तही करती इतने हो तो उसमें क्या है मन बनाएं तो फिर कठिना ही नहीं आएगी तो कैसे समझा पता नहीं यह भी हो सकता है कि पहले से कुछ प्रति किया हाथों को टटोली नहीं दे ऐसा अगर आप करेंगे तो आपको इस समझ में आएगा कि यह संद्ध किसी के विरोध में नहीं चलता किसी बात की परिष्ठिती की प्रतिक्रिया में नहीं चलता संपूर्ण भारत वर्षकों उसके सब भारतियों को उनके अपने जीवन में सद्वयवहार सदाचार सत्प्रवृत्ति सिखाने वाला उनके सामोईग जीवन का प्रयास भारत को प्रम्वेभ वोपन संपुन्न बनाकर विश्व में जो दूविधा आज है जिसको दूर करना केवल भारत के बसका है उस दूविधा को दूर करने वाला समाज बनाने वाला ये एक प्रेम और सत्य के आधार पर चाने वाला अक्यंत सात्विक कारिया है अब देखिए आकर देखिए और अगर आपको लगा कि उस दिन भगवजी नी जो कहा वो सब गलत था तो आप विरोध कर सकते हैं लेकिन मैं जो कह रहा हूं वो पुस्तक पढ़के नहीं कह रहा हूं बचपन से मेरे जैसे हजारों लाखों स्वहन्चवक संगा में आकर जो अनुभव करते हैं उस अनुभव को मैंने आपके सामने रखा है वो किवल मेरा अनुभव भी नहीं है कि हजार प्रकार की पुष्ठभूमि वाले हजार प्रकार के सभाव प्रुद्ति वाले हजार प्रकार के प्रत्यक्ष स्थिति वाले स्वेंचों के जो अनुभव है उसका सार मैं आपके सामने रख रहा हूं कि भविश्च का ये भारत जिसकी कल्पना आप जिनको हम फाउंडिंग फादर्स अब मौडर्न इंडिया पहते हैं उनके सपनों में था जिसको साकार करने की आकांग्षा लेकर हम समिधान का पाड़न करके चलते हैं और जिसके साकार होने से केवल हमारे भविश्च कालीं पीडी की आकांग्षाए पूर्ण होगी या भारत की किर्थी सरुदूर फैली गे ऐसा नहीं तो दुनिया का भी सारा संत्रास दूर होगा उस भविश्च के भारत को गड़ने की योग्यता प्राप्त करने का जो एकमात्र प्रया साथ चल रहा है और जो एकमात्र उपाय है उसको आकर देखिये परखिये और अच्छा लगा तो उसके कार्य में हाथ लगाने वाले कार्यकरता बन जाईए मैं बहुत शांती से सुन लिया और मेरे इस आवाहन का विचार आप करेंगे इस विश्वास के साथ आपके प्रतिकृतत नियता वेक्त करते हुए मैं अपने चार शब्दा समात्र करता हूँ आप मात्र करते हुए लॖ आपके डर वत्वत करते हुए ने शुचे ने अफरियर kalo करो कार्य आपके प्रतिकृतत अथिशेश rechtsशवरू मादरम, वंदी मादरम, वंदी मादरम